मैं शिवकांद गौतम आप सभी का स्वागत करता हूँ आपने लोगिंग क्या है बोल्सकाई रक्षा बंधन के पावन त्योहार पर इस बार चंदर ग्रहन भी लग रहा है ऐसे में कई राशियां ऐसी हैं जिन पर इसके प्रभाव बुरे पड़ेंगे आज हम आपको बताते हैं कि रक्षा बंधन पर कौन से उपाए भाई बहन के इस पावन परव को सही बनाएंगे और आपको चंदर ग्रहन के बुरे प्रभावों से बचाएंगे सबसे पहला उपाई, सूखे नारियल और काले कपड़े का उपाई आपको चंदर ग्रहन के बुरे प्रफाव से चुटकारा दिलाएगा रक्षा बंदन का त्योहार भाई बहन के रिश्टे और उसमें बसे प्यार को मजबूत करता है रक्षा बंदन के दिन बहन भाई की कलाई पर राखी बानता है तो भाई भी बहन को तोफे के रूप में कुछ उपहार देता है जो खुश रहने के लिए भगवान से दुआ करता है इस बार रक्षा बंदन साथ अगस्त को है लेकिन इस बार आपको सावधान होना पड़ेगा आपके इस प्यार भरे त्योहार में भंग पढ़ सकता है दरसल इस बार इस राखी के त्योहार पर चंदर ग्रहन का साया है राखी 7 अगस्त को है और उसी दिन चंदर ग्रहन भी लग रहा है इस दिन अगर कोई बहन अपने भाई को शुब महुरत पर राखी नहीं बांदेगी तो उस पर ग्रहन का असर पढ़ सकता है इसके लावा चंदर ग्रहन से बचने और उससे दूर रहने के भी उपाए हैं जो हम आज आपको बताने जा रहे हैं जिससे अपना कर आप चंदर ग्रहन के बुरे प्रभाव से खोद को बचा सकते हैं चंदर ग्रहन के बुरे प्रभाव से बचने के लिए आप एक सूखा नारियल लें और इसके साथ ही साथ जयफल, 21 जोड़े लॉंग, 21 जोड़े छोटे लाइची, 200 ग्राम भूरी सर्सों, 200 ग्राम काले उड़द, 200 ग्राम चाय की पत्ती को काले कपड़े में बांध लें इसके बाद अब इस पूरे नारियल को अपने उपर से नजर उतार करदान कर दें कहा जाता है कि ग्रहन में गरववती महिलाओं पर बुरा सर पढ़ने की संभावनाई काफी ज़ाता होती है इसके लिए उन्हें ग्रहन से बच कर रहना चाहिए इसके अलावा इस दोरान गरववती महिलाएं अपने साथ एक नारियल जरूर रखें इसके साथ ही लोहे का कोई सामान जैसे की चाकू या कैंची अपने आसपास जरूर रखें तो सूखा नारियल और काले कपड़े में दिये गए इन सामानों का उपाए आपको चंदर ग्रहन के बुरे परभाव से छुटकारा दिलाएगा बोल्सकाई में फिलहाल इतना ही